Hello everyone, welcome to my channel. आज हम भाषा विकास के सिद्धांत करेंगे, जिसमें कि हम दो सिद्धांत मतलब दो हम मनोवैज्ञानिकों का योगदान देखेंगे। एक तो बी एफ स्कीनर का और सेकंड नोम चोमस्की का। तो यही हमारी वीडियो रहने वाली है आज की, बहुत छोटा टॉपिक है, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखिए, भाषा विकास का सिद्धांत। आप सबको पता है कि मतलब भाषा विकास जो होता है वो कितना इम्पोर्टेंट होता है किसी के लिए भी, क्योंकि यदि हमको भाषा ही हमको बोलनी, समझनी या पढ़नी नहीं आएगी तो हम मतलब जो हमारी कम्युनिकेशन जो प्रोसेस होती है वो बिल्कुल ना के बराबर मतलब कि होगी ही नहीं यदि हम कहें तो। तो मतलब भाषा हम सबके लिए बहुत ज़रूरी है और भाषा का जो जो लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि हमारा जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो अच्छे से हो और हम अच्छे से हम भाषा को सीख सकें और हम उसको अच्छे से बोल सकें। तो उसके रिगार्डिंग ही हमारे हमारे दो सिद्धांत पढ़ेंगे, जो कि नोम चोमस्की का और बी एफ स्कीनर का है। तो देखिए, थ्योरीज ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट। तो देखिए, बच्चों में किसी भाषा को जीवन के आरंभिक दिनों में तीव्र गति से सीखने की एक अद्भुत क्षमता होती है। आप सबको पता है कि जो स्टार्टिंग का जो मतलब जो एक बाल्यावस्था जो होती है या जो मतलब चाइल्डहुड या कहें तो हम जो चाइल्डहुड या बाल्यावस्था होती है वो बहुत ही सीखने की एक बहुत अच्छी एज एज होती है। उसमें बच्चे के पास बहुत ही मतलब कहें तो हम बहुत ही सुपीरियर बच्चे के पास वहाँ पे क्षमता एबिलिटी होती है कि बच्चे को जो आप सिखाओगे बच्चा तभी सीख जाता है, बच्चा बहुत स्पीड से सीखता है इस वाली एज ग्रुप में। तो मतलब यदि हम बच्चों को इस इस वाली एज में हम भाषा सिखाएँगे तो बच्चा उसको बहुत इजीली से और बहुत स्पीड से बच्चा उसको सीख लेता है, क्योंकि बच्चे की जो कैचिंग पावर होती है इस टाइम पे वो बहुत ही तेज होती है और बहुत ही अच्छी होती है। तो इस एज ग्रुप में हमको बच्चों को भाषा भाषा से संबंधित हमको बच्चे का विकास करना चाहिए और उसको भाषा को लिखना, पढ़ना और उसको बोलना सिखाना चाहिए। आपने देखा भी होगा जब बच्चा स्टार्टिंग में स्कूल जाता है तो सबसे पहले बच्चे को और टीचर्स होती हैं वो मतलब जो हमारे चार तो स्किल्स होते हैं L S R W, listening, speaking, reading and writing, तो उनके अकॉर्डिंग ही वो उनको मतलब सीक्वेंस कर सिखाते हैं। सबसे पहले वो बच्चों को लिसनिंग करना सिखाते हैं, बच्चों को सुनना सिखाते हैं, देन सेकंड वो उनको स्पीकिंग बोलना सिखाते हैं, एंड थर्ड उसको रीडिंग सिखाई जाती है और एट लास्ट उसको राइटिंग सिखाई जाती है, मतलब उसको सबसे लास्ट में उसको लिखना सिखाया जाता है। तो मतलब सबसे पहले बच्चों को बच्चों को सुनना ही दिया गया, बच्चा भाषा को सुन रहा है, समझ रहा है, तो डैट मीन्स कि बच्चे को लिसनिंग आ गई है। बच्चे को जो बच्चा समझेगा जब तो बच्चा कुछ बोलेगा। तो मतलब यही होती है कि जो हमारी जो चाइल्डहुड एज होती है उसमें बच्चा भाषा को बहुत इजीली समझ समझ जाता है और उसको बोलना वो अच्छे से सीख जाता है।
इसमें आगे है बी एफ स्किनर का योगदान, कि बी एफ स्किनर ने भाषा विकास विकास के संबंध संबंध में क्या कुछ कहा है, क्या उन्होंने हिंट दिए हैं कि, कि किस थ्रू मतलब हमारा जो भाषा विकास है वो होता है। तो देखिए, व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे स्किनर। उनका क्या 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 विश्वास था कि भाषा का विकास जो होता है वो बच्चे के सीखने के प्रयास की रणनीतियों, क्या क्या कह रहे हैं स्किनर कि जो बच्चे का जो लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है, जो बच्चा लर्निंग करने के लिए जो बच्चा मतलब जो टेक्निक्स या रणनीतियाँ जो बच्चा यूज करता है, फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे दूसरों की नकल करना मतलब कि अनुकरण से सीखना, सक्रियता मतलब कि बच्चे में सीखने के, के लिए बच्चा जागरूक है, बच्चा सीखना चाहता है, और संकेत तथा लाभकारी पर, पर, प्रणालियों आदि के माध्यम से हुआ है। और जो ये सारी जो रणनीति ये बताई गई हैं, ये सारे बच्चे को भाषा सीखने में उसके लिए सदा ही उपयोगी होती हैं। तो ये बच्चे की हेल्प करती हैं कि बच्चा बच्चा जो है उसका भाषा का विकास हो और बच्चा भाषा को जल्दी से जल्दी बच्चा उसको सीख जाए, ये उसकी हेल्प करते हैं। मतलब अनुकरण करना, जैसे आपने देखा होगा जैसे पेरेंट्स बोलते हैं बच्चे भी वैसा ही बोलते हैं, मतलब कि बच्चा अनुकरण कर रहा है, बच्चा नकल कर रहा है, कॉपी करते हैं। हमने देखा भी होगा यदि आप कुछ बोल रहे हो तो बच्चा आपकी कॉपी करता है, that means कि बच्चा आपकी नकल करके बच्चा सीख रहा है, बच्चा भाषा अपने भाषा का विकास कर रहा है। इसके अलावा देखिए उन्होंने क्या कहा, इनका विश्वास था कि भाषा का जो विकास होता है वो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार हुआ है। मतलब कि जो आपको पता ही होगा कि स्किनर जो है उन्होंने ही क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत दिया है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी। इसके अलावा इसका दूसरा नाम भी है क्रिया अनुबंधन सिद्धांत। इसके बहुत सारे नाम दे रखे हैं अलग अलग, जो कि बी एफ स्किनर ने ही दिया था। और जो स्किनर ने क्या कहा था कि जो मतलब कि जो पुनर्बलन होता है, मतलब जो हम बच्चे को एक मतलब हम पॉजिटिव एनर्जी बच्चे को देते हैं तो उसकी वजह से बच्चे की जो क्रियाएँ होती हैं वो बहुत ही मतलब जोर पकड़ लेती हैं, बच्चा अच्छे से बच्चा सीख पाता है। इसके अलावा स्किनर का क्या मानना था कि जो क्रिया करते रहना चाहिए हमको, और जैसे बच्चा कोई क्रिया कर रहा है तो उसके तुरंत बाद ही बच्चे को आपको पुनर्बलन देना चाहिए, क्योंकि यदि आप बच्चे को मतलब आपने देखा भी होगा यदि बच्चा कोई काम कर रहा है और आपने वो आपको दिखाने के लिए आता है कि देखो मैंने ऐसा काम किया है, यदि आप बच्चे को बोल रहे हो वेरी गुड बेटा आपने बहुत अच्छा किया है, तो बच्चा नेक्स्ट टाइम मतलब दुगनी स्पीड से उस काम को करता है। यदि आपने उसको कुछ नहीं कहा उस टाइम पे और बाद में आप कह रहे हो उसको एक घंटे के बाद, तो मतलब उसका कोई कोई कोई, कोई भी उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी उस वाले पुनर्बलन की। तो मतलब तुरंत पुनर्बलन दिया जाना चाहिए ताकि बच्चा जो है वो काम करने के लिए और ज्यादा बच, बच्चा उत्सुक हो जाए, या बच्चे का बच्चा क्रिया करने के लिए और ज्यादा प्रेरित हो जाए। तो, तो यही उन्होंने अपने इस वाले सिद्धांत में बताया है, क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन सिद्धांत में, जो बच्चा होता है वो पुनर्बलन के माध्यम से बच्चा बहुत ही जल्दी सीखता है और इसलिए हमको बच्चे को पुनर्बलन भी देना चाहिए। ये सभी इन्होंने अपने इस वाले सिद्धांत में बताया है, क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन सिद्धांत में।
तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है नोम चोमस्की का योगदान। जो नोम चोमस्की थे उन्होंने क्या कहा? नोम चोमस्की का मानना था कि बालक में भाषा ग्रहण करने की एक जन्मजात प्रवृत्ति होती है। उन्होंने क्या कहा कि जो बच्चे होते हैं उनमें बाय बोर्न ही एक ऐसी मतलब प्रवृत्ति पाई जाती है, इसे ही भाषा अर्जन तंत्र मतलब L A D language acquisition device इस, इसको इस नाम से जाना जाता है। मतलब बच, क्या कानून चोमस्की ने बच्चा जो होता है उसमें बाय बोर्न जन्मजात उसमें एक प्रवृत्ति होती है और उस, उसी प्रवृत्ति को इन्होंने भाषा अर्जन तंत्र मतलब कि एल ए डी मतलब लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस का इन्होंने नाम दिया। ये है नोम चोमस्की। देखिए इसके अलावा नोम चोमस्की ने क्या कहा कि बालक जिस भाषा को सुनता है उसके व्याकरण को अपने आप सीख जाता है। मतलब कि जैसे आप बच्चे के सामने, यदि आप बच्चे के सामने इंग्लिश बोलोगे तो बच्चा इंग्लिश ही बोलेगा, हिंदी बोलोगे तो आप हिंदी ही बोलेगा। तो मतलब जो बच्चा सुन रहा है, जिस भाषा को बच्चा सुनता है, जो उसकी ग्रामर होती है उसको बच्चा अपने आप सीख जाता है। और इसीलिए इसे जनरेटिव ग्रामर थ्योरी भी कहा जाता है। मतलब कि जो ये मतलब नोम चोमस्की ने अपना योगदान दिया है इसी को कहा जाता है जनरेटिव ग्रामर थ्योरी। इसके आगे उन्होंने क्या कहा कि सार्वभौमिक व्याकरण की अवधारणा बताते हैं। मतलब जो ये यूनिवर्सल जो ग्रामर होती है उसका कंसेप्ट हमें क्या बताता है कि सभी भाषाओं के व्याकरण की संरचना तथा नियम एक जैसे होते हैं। मतलब कि जो यूनिवर्सल ग्रामर है वो हमको क्या बताती है कि जो हर सभी ग्रामर होती हैं, मतलब जो सारी लैंग्वेज हैं उनकी जो ग्रामर है, उनके जो रूल्स वगैरह है, जो उसकी कंस्ट्रक्शन है, वो सारी बिल्कुल एक जैसी ही होती है हर लैंग्वेज की ग्रामर की। तो ये बात कही थी नोम चोमस्की ने। ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया है, बहुत छोटा सा टॉपिक था। आई होप कि आपको समझ में आ गया हो भाषा विकास का सिद्धांत। दोबारा से देख लेते हैं, भाषा विकास सिद्धांत हमारे लिए बहुत जरूरी होता है। यदि ये नहीं होगा तो हम कम्युनिकेशन प्रोसेस हम नहीं कर पाएंगे, ना ही हम भाषा को समझ पाएंगे, ना ही हम कुछ बोल पाएंगे और ना ही हम कुछ लिख पाएंगे। तो इसलिए जो भाषा विकास होता है वो बहुत जरूरी होता है। और जो बच्चे की जो जीवन के आरंभिक काल होते हैं या आरंभिक जो दिन होते होते हैं उसमें बच्चा बहुत ही तीव्र गति से सीखता है, क्योंकि इस टाइम पे बच्चे की कैचिंग पावर जो होती है वो बहुत ही तेज होती है। फिर हमने किया बी .एफ स्कीनर का योगदान। जो बी .एफ स्कीनर थे उन्होंने क्या कहा था कि बच्चे की जो भाषा का विकास है वो बच्चे के सीखने के प्रयास की जो बहुत सारी जो रणनीतियां होती हैं या, या जो टेक्निक्स होती हैं, जैसे एक दूसरे की नकल करना, सक्रियता, संकेत तथा लाभकारी प्रणालियों आदि के माध्यम से हुआ है, और जो कि हमेशा ही बच्चे की भाषा को सीखने में उसके लिए हेल्प करते हैं। इसके अलावा इन्होंने क्या कहा था कि इन्होंने कहा था कि जब जो भाषा का विकास होता है कि जो भाषा का विकास होता है वो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार होता है। उन्होंने कहा था कि यदि हम बच्चे को हम पुनर्बलन देंगे तो बच्चा अच्छा सीखता है, बच्चा क्रिया करता है, हम उसको मोटिवेट कर रहे हैं तो बच्चा अच्छे से काम करेगा, मतलब बच्चा बच्चे बच्चे का क्रिया करते हुए रहना चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा नोम चोमस्की का योगदान। तो नोम चोमस्की का क्या मानना था कि बालक में भाषा ग्रहण करने की एक जन्मजात प्रवृत्ति होती है और इसे ही उन्होंने क्या कहा था, भाषा अर्जन तंत्र, it means कि L A D language acquisition device, इसके नाम से ही उन, इन, इन्होंने इसको हमारे सामने प्रस्तुत किया था, थे नोम चोमस्की। Then नोम चोमस्की का क्या कहना था कि बालक जिस भाषा को सुनता है उसके व्याकरण को वो अपने आप ही सीख जाता है और इसलिए इन्होंने इसे जनरेटिव ग्रामर थ्योरी के नाम से भी पुकारा था या कहा था। इसके आगे उन्होंने कहा है कि सार्वभौमिक व्याकरण की अवधारणा में क्या बताती है कि जो सभी लैंग्वेज होती है, जो उसकी ग्रामर होती है, उसके जो कंस्ट्रक्शन और जो उसके रूल्स होते हैं वो सबके एक जैसे होते हैं। और यही बात हमको यूनिवर्सल ग्रामर के जो कंसेप्ट है वही हमको यही बताते हैं कि हर लैंग्वेज की अपनी जो ग्रामर होती है वो सारे आपस में सेम होती हैं, उसके रूल्स वगैरह और उसके कंस्ट्रक्शन वगैरह। तो ये हमारा टॉपिक था आज का, भाषा विकास के सिद्धांत, या फिर हम कहें तो भाषा विकास के सिद्धांत में मनोवैज्ञानिकों का योगदान, जिसे हमने दो योगदान पढ़े यहाँ पे, बी एफ स्किनर का और सेकंड नोम चोमस्की का। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कॉन्सेप्ट। बहुत ही आसान टॉपिक था ये, बहुत छोटा सा टॉपिक था। I hope कि आपको समझ में आ गया हो। समझ में आ गया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone, thanks for watching.